नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NewzWorldIndia में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने पत्रकार वार्ता में कहा है कि भीमताल में हेलीपैड निर्माण को लेकर डीएम को निर्देश दे दिए गए हैं और जमीन मिलते ही भीमताल में हेलीपैड का निर्माण भी करा दिया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा है कि कुछ दूर, कुछ दिन पूर्व उन्होंने जिला विकास प्राधिकरण हटाने को लेकर जो बात कही थी, उस बात को लेकर उन्हें पता चला है कि कुछ लोग भ्रम फैलाने के साथ धरना प्रदर्शन कर समाज में माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ऐसे लोगों की अफवाहों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। और वहीं पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने किसानों के साथ चाय पर चर्चा करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। किसानों के साथ चाय पर चर्चा कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बतौर मुख्य अतिथि पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने किसानों को संबोधित करते हुए कहा है कि केंद्र सरकार किसानों पर अत्याचार करने पर तुली हुई है। उन्होंने कहा है कि किसान कृषि कानूनों का लगातार विरोध कर रहे हैं और उन्हें रोकने के लिए सरकार हिटलरशाही पर उतारू हो गई है। रामनगर में करंट लगने से हाथी की मौत हो गई है। मौत की सूचना पर कॉर्बेट प्रशासन में हड़कंप मच गया। बताया जा रहा है कि यह हाथी कॉर्बेट पार्क से निकलकर बगीचे में आ गया था। बगीचे में रोशनी के लिए लगाए गए बल्ब को हाथी ने सूंड से पकड़ लिया, जिसके बाद उसे करंट लग गया और उसकी मौत हो गई। आपको बता दें कि ये हाथी पिछले एक महीने से क्षेत्र में लगातार ग्रामीणों को परेशान कर रहा था। सूचना मिलने के बाद कॉर्बेट पार्क के अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं, शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बदरीनाथ हाईवे पर एक कार दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। हादसे में पांच लोगों की मौत हुई है। जानकारी के मुताबिक कार गहरी खाई में गिर गई। स्थानीय लोगों ने पुलिस को हादसे की सूचना दी, जिसके बाद पुलिस और प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची है। राहत बचाव कार्य शुरू किया गया है। मैदानी इलाकों में शीतलहर चलने की आशंका है। इस दौरान देहरादून में भी असर देखने को मिल सकता है। वहीं तीन फरवरी को बारिश के आसार है। मौसम विज्ञान केंद्र के निर्देशक विक्रम सिंह ने कहा है कि देहरादून, हरिद्वार, ऊधम सिंह नगर में शीतलहर चलने की आशंका है। इसे देखते हुए जिले को अलर्ट कर दिया गया है और साथ ही तीन फरवरी को भी मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। इस दिन कई जिलों में हल्की बारिश भी हो सकती है। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमितों के साथ मरीजों के मौत के मामले भी थम गए हैं। बीते 24 घंटे में एक संक्रमित मरीज की मौत हुई है, जबकि 90 संक्रमित मरीज मिले हैं। सक्रिय मरीजों की संख्या घटकर 1202 पहुंच गई है। कुल संक्रमितों का आंकड़ा छियानवे हजार के पार। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NewzWorldIndia के साथ। नमस्कार।